अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? हम सब भी अल्लाह के शुक्र से बिल्कुल ठीक है। तो आज मैं ना बड़े की वाइट Yakhni वाली बिरयानी बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने गोश्त ले लिया है आधा किलो, उसको धो के अच्छे से साफ़ कर लिया है। और कुछ खड़े गरम मसाले हैं जिसमें ये जाएंगे खड़ा धनिया और लहसुन की है ना मैंने गोल डलियाँ डाली हैं, छील के नहीं डाली हैं, और सौंफ और ये अदरक का टुकड़ा। तो अदरक के टुकड़े को मैं थोड़ा सा क्रैक करके डालूँगी, थोड़ा उसमें अच्छे से फ्लेवर आएगा। और उसको मैं अच्छे से है ना उबाल लूँगी। अच्छा, ये ढक्कन में सीटी नहीं आ रही है, बस इसको मैंने मंदी आंच पे गलाया। और जब ये हो गया तो इसकी Yakhni अलग से हम छान लेंगे और लहसुनों को ऐसे हाथ से दबा के उसका अंदर से उसका गूदा निकाल लेंगे। इसमें बहुत फ्लेवर होता है। और पानी को छान के रख लेंगे। अब चावलों को बघारने के लिए मैंने इसमें कुछ मसाले लिए हैं जिसमें है ना ज़ीरा है, दालचीनी है, लौंग है, खड़ी खड़ी वाली वो बड़ी वाली जो काली वाली इलायची आती है वो भी, और हरी इलायची भी, और दालचीनी और जावित्री भी है थोड़ी सी, और तेज़ पत्ते और ज़ीरा भी है, ठीक है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से है ना भून लेंगे। उसके बाद मैंने एक मिक्सर के जार में अदरक लहसुन को थोड़ा घुमा लिया था बिना पानी डाले, और जब वो थोड़ा अच्छे से पिस गया था तो थोड़ी सी मैंने मिर्ची हरी डाल के, पाँच छः हरी मिर्ची डाल के, हमारी कम तीखी हरी मिर्चें, तो उसको भी डाल के मैंने थोड़ा सा घुमा लिया था। तो थोड़ी मोटी मोटी वो कुट गई हैं, उसमें कूटने की जैसे हो गई हैं। तो इससे है ना क्या है, चावलों में ना हरी मिर्चों का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। उसको डालने के बाद अब मैं इसमें ना प्याज का बिरिस्ता बना के रखा था वो डाला है। अगर आपके पास नहीं हो तो सबसे पहले आप प्याज को फ्राई कर लेना खड़े गरम मसाले डालने के बाद। अब ये डालने के बाद मैं ना तो आज बिल्कुल थोड़ा सा भी है ना पिसा गरम मसाला भी डाल रही हूँ और दही भी डाल रही हूँ। पिसा गरम मसाला मैंने थोड़ा सा इसलिए डाला है, अभी जब है ना चावलों को मैं दम पे लगाऊंगी तो मैं थोड़ा सा फिर डालूँगी। दही डालने के बाद भी हम अच्छे से इसको भून लेंगे तेल ऊपर आने तलक। और देखिए तेल ऊपर अच्छे से आ गया है, इसमें दिख रहा है। तो जो हमने Yakhni का पानी छान के रखा था वो पूरा डाल दूँगी मैं, और वो पूरा मेरे चावलों के हिसाब से रखा था मैंने। जैसे कि ना दो गिलास मेरे चावल है तो दो गिलास ही रखा था, और थोड़ा सा मैंने जो बाल्टी में पानी निकाल के रखा था बर्तन में, उसमें थोड़ा सा पानी डाल के और डाल दूँगी। और चावलों को भी मैंने एक घंटे पहले भिगो के रखा था। जब पानी में खूब अच्छे से Yakhni के पानी में उबाल आ जाएगा ना, फिर हम ये चावल डाल देंगे और फिर इसको है ना अच्छे से पकाएंगे ढक्कन खोल के, मतलब ऐसे देखिए पूरा सही से नहीं ढाका, ऐसे पकाएंगे। और मुझे ना याद आया कि मैंने ना Yakhni में तो पानी था, वो नमक था, लेकिन चावलों के हिसाब से मैंने नमक नहीं डाला, तो फिर मैंने इसी टाइम पे नमक भी थोड़ा और डाला था जितना हमें ज़रूरत थी उतना, क्योंकि चावलों में उसमें Yakhni में पहले से भी नमक था। अब साथ में मैं थोड़ी सी हरी मिर्च और डालूँगी और थोड़ा पिसा गरम मसाला भी और डालूँगी, और फिर इसको मिक्स कर देंगे हम अच्छी तरीके से। और फिर जो थोड़ा सा मैं ना ऑरेंज फूड कलर और थोड़ा सा रेड फूड कलर डालूँगी।
और ये वाली बिरयानी भी हमारी बहुत ही मज़ों की बनी थी। हमेशा ज़्यादातर अब चिकन की बनाती थी मैं तो बड़े की ज़्यादा समझ में नहीं आ रही थी। पहले मतलब बिरयानी मुझसे बहुत बार बिगड़ी है, उसके बाद अब जाके मुझसे बिरयानी बहुत अच्छी तरीके से बनने लगी है। पहले मुझसे कुछ ना कुछ मिस्टेक हो जाती थी, कभी चावलों को लेके तो कभी नमक को लेके, कभी नमक फीका हो जाता था, कभी चावल हल्के से रह जाते थे, कभी हल्के से ज़्यादा हो जाते थे। पर अब अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनने लगी है मुझसे बिरयानी। तो इसलिए अब मैं हमेशा बनाने लगी हूँ घर में, वरना आप मेरी पुरानी वीडियो में देखे, देखते होंगे उसमें मैं बिरयानी बहुत कमी से बनाती थी। तो जो चीज़ मुझसे ठीक बनती है मैं वही चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। अच्छा बिरयानी बनी थी, फिर उसके बाद मैंने सोचा कुछ मीठा भी बना ही लेते हैं। तो अभी अभी ईद ईद के टाइम पे ही हमारे घर में सिमैयाँ बनी थी, उसके बाद बनी नहीं थी। तो फिर मैंने सोचा चलो सिमैयाँ ही बना लेते हैं। तो यहाँ पर दूध में अच्छे से उबाला गई तो मैंने चार चम्मच शक्कर डाल दी, थोड़ा सा इलायची पाउडर और ड्राई फ्रूट दूध के साथ पकाएँ तो वो थोड़े गल जाते हैं ना तो फिर वो मुँह में आते हैं ना तो फिर वो अच्छे लगते हैं, वरना अगर हम बाद में डालते हैं ना तो वो सूखे सूखे बहुत अजीब से लगते हैं। दूध के साथ पक जाते हैं तो वो थोड़े नरम होते हैं तो वो अच्छे लगते हैं टेस्ट में। और ये फिर मैं सिमैयाँ डाल के और थोड़ी और इनको पका लूँगी और फिर हमारी सिमैयाँ भी बन गई थी मीठे में, तो बच्चे खुश हो गए थे। इस तरह से घर में कुछ ना कुछ अलग तरीके से चीज़ें, और मीठा तो आपको पता ही है घर में कुछ ना कुछ बनता ही है हमारे यहाँ। अभी काफ़ी टाइम से बन भी नहीं रहा था, जब से अब कितने दिनों बाद मैंने मीठा दिखाया, वरना हर दूसरे दिन आपको मैं मीठे की रेसिपी कुछ ना कुछ दिखाती थी। ये देखिए बिरयानी अब हमारी अच्छे से बन गई है। अच्छा आप लोग सोच रहे होंगे मैंने कुकर में बिरयानी बनाई है, तो मैं भगोने में जिसमें बनाती थी उसमें मैंने मलाई इकट्ठी करके रखी थी घी बनाने को, पर गर्मी बहुत थी तो फिर मैंने वो घी नहीं बनाया, तो इसलिए वो भगोना रखा हुआ था फ्रिज में ही कि है ना मलाई दूसरे दिन बनाऊंगी, तो इसलिए फिर ज़्यादा बड़े बर्तन थे तो इसलिए मैंने कुकर में बनाई। और वैसे भी उसका ढक्कन ऐसा हो गया है, थोड़ा कुछ उसमें ख़राबी हो गई है कि प्रेशर नहीं बन रहा है, तो इसलिए मैंने उसी में बना ली थी कि भगोने का काम के तरीके से। यहाँ पर मैंने रायता भी बनाया था और बिरयानी हमारे इधर बड़ी मज़े की बन गई थी, केरी की चटनी भी थी और साथ में हमने सेवइयाँ भी निकाल ली थी। नवेद को निकाल के दे रही हूँ मैं कि है ना, नवेद को पहले क्योंकि उस खाना उसे मैं ही निकाल के देती हूँ, जब भी वो खाता है अपने हाथ से सही तरीके से भी निकाल नहीं पाता है। यहाँ पर मैं उसको बिरयानी वगैरह निकाल के दे रही हूँ और सेवइयाँ तो उसने खाई नहीं थी, उसका बिरयानी से ही माशाल्लाह से कह रहा था पेट भर गया, बहुत अच्छी बनी है। मीठे का कह रहा था फिर वो बाद में खाएगा जब ठंडी हो जाएंगी। और फिर बिट्टू ने और मैंने खाई थी, हस्बैंड काम पे से आए नहीं थे तो फिर हम लोगों ने ही खा लिया था खाना, इसलिए मैंने बिरयानी भी थोड़ी सी निकाली है। हस्बैंड को ज़्यादातर बहुत पसंद है बिरयानी, लेकिन वो आए लेट थे। यहाँ पर सेवइयाँ हम लोग खा रहे हैं। और कैसी लगी मेरी आप आज की वीडियो, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना।